नमस्कार आप सभी का परिक्षा प्लस परिवार में स्वागत है आज हम बात करेंगे कल जो आपके जो है मंत्री मंडल ने क्या पास किया क्रामिक विभाग ने कि एक आपका एनरे एजनसी बनाई गई है जिसके तहत ठीक है आपके जितने भी एक्जाम खास कर केंद्र सरकार जो कराती थी उनको एक प्लेटफॉर्म लाने पर गौर्रमेंट ने काम किया है इसकी बात काफी पह हम इसी मुद्दे पर बात करें की कौन-कौन सी एजनसी इसके अंतरगत आई है इसका फायदा क्या है इसका नुकसान क्या है ठीक है अब नुकसान या फायदा कुछ भी हो जब चीजे लागू हो गई है तो आपको उसी के एकॉर्डिंग क्या करना है काम करना है ठीक है हिसाब से क्या करना है चलना है और कहीं ना कहीं गवर्मेंट ने आप लोगों को ध्यान में रखते हुए सभी को ध्यान में रखते हुए कुछ अच्छे कदम उठाए हैं ठीक है कुछ उसमें हो सकता है कोई भी चीजे लागू होती है तो इसमें देखो गलत भी होता है कुछ चीज और कुछ सही भी होता है मेल बात यह होती है कि government ने लौगू तो किया क्या वो government अगर सही धंग से सुचारू रूप से अगर चीज़े को चला ले जाती है तब तो ठीक है अगर ये policy इन्हों ने ले आया बेस्ट policy है ठीक है इससे पहले NTA आपकी काम कर रही है इस पर ठीक है तो अगर ये policy इनका बहुत अच्छा अगर इस पर इन्हों ने अच्छे से काम कर लिया चीजे time duration अगर खीचा नहीं तो यह अच्छा खासा रिजल्ट देगी आपके भविस्से के लिए तो इहीं सब पर आज बात करेंगे हुआ यह कि काफी दिन से मामला चल ला था सिंगल विंडो एक्जाम आप लोग भी काफी दिन से सुन रहे होगे तो वह सिंगल विंडो एक्जाम जितनी भी इंट्रेंस लेवल के आपके एक्जाम होते थे खास कर जिसमें आपको यह तो कम्पुटेटिव लेवल का हो गया वह इंट्रेंस लेवल का हो गया जैसे आपको आईटी जई का एक्जाम देना है किसमें आईटी में पढ़ने के लिए तो आपको एक्जाम देना पड़ता था, MBBS के लिए admission लेना है, college में तभी आपको क्या करना होता था, entrance exam देना रहाता था, UGC net करना है, जिसको CVSC conduct कराती थी, उसे भी आपको क्या करना था, entrance exam देना होता था, लेकिन बाद में government ने 2017 के अप्रोक्सायद NTA का गठन किया, और NTA को क्या किया, कि जितने भी ये entrance examination होती थी, central government के अंतरकत, उसको क्या किया, लागू कर दिया कि भाईया, आप बोज उठाओ इन सब का, अलग-अलग से exam होने से, छात्रों पर भी pressure होता है, अलग-अलग syllabus का, अलग एक ही date पे, दो exam conduct हो जाते थे, तो भाईया, उन पे application लिखना होता था, कि MBBS जैसे, बायो और मेथ दो ग्रूप के बच्चे भी रहते थे, कभी-कभी, तो उनमें क्या हो जाता था, मालनों उनका जाना हुआ किधर, बायो के stream के side देना हो, तो बायो कभी अगर exam दे रहे हैं, और मेथ के stream में जाना हो, तो हो सकता है, कि दोनों का MBBS और JEE का exam collapse कर जा तो इन सब को हटाने के लिए, ऐसे कई हैं पहलू, जिस पर हम बात कर सकते हैं, उन सब को हटाने के लिए उसने NDA का गठन किया, और सही रूप से वो काम कर रही थी, जिसको देखते हुए गवर्मेंट ने सोचा, कि अब competitive exam के लिए भी ऐसे agency का गठन किया जाए, और उसी पर आपका निकल के क्या आया, National Recruitment Agency, ठीक है, कौनसी एजनसी, National Recruitment Agency, इसके अंतरगत, NRA, ठीक है, इसका नाम NRA है और उसका नाम NTA है, अब इसमें बोला गया भाईये, इसमें एक सच्यू लेवल का मेन, इनका अध्याच जो होगा, एक सच्यू लेवल का अधिकारी होग गया है कि जितने भी competitive exam होते हैं, जिसके तहट आपके क्या होते हैं, आपको रोजगार दिये जाते हैं, उन सब का भार आपको उठाना है, और सुरवात में क्या करना है पहले आपको, कि सुरवात में अभी जो अधर 2021 वाला है, 2021 से चालू कर देगा अपना काम, ठीक है, मुख्यता 3 पर अभी काम सुरुवात करेगी ये NRA, ठीक है, वो किस पे करेगी, वो आपका banking जो है sector है, जिसको IBPS conduct कराती थी, SSC के जितने भी exam होते थे, 10 plus 2 label का होता था, MTS होता था, CHSL होता था, CGL होता था, CPO होता था, जितने exam होते थे, SSC के इसके पूरे exam, प्लस आपक और railway के exam, railway में आपका क्या group D हुआ, ठीक है, उसके बाद से आपके कौन सा हो गया, group D के बाद, NTPC का exam हो गया, और जितने भी तमाम railway के exam निकलते होंगे, इन तीनों के भरतियां, अब NRA के अंतरगत 2021 से सुरू हो जाए, अगर इन department में vacancy है, तो उसका NRA को report जाएगा, और NRA इसका क्या करेगा, पूरा एक list तयार करेगा, अब इस label पर, क्योंकि यह जो आपका होने वाला है, वो B and C group के जो भी job होंगे, उनके लिए यह तैय किया गया है, कि इनका जो competitive exam है, उसको कौन कराएगा, NRA कराएगा, अब इसमें हुआ क्या क्या हो सकता है, तो उसके बा आदे रहा हूं, जो प्रेस की साइट है, देखिए, क्रामिक विभाग का यह notice है, इसी में बताया गया, कि भाईया, आप क्या होगा, कि जो केंद्र सरकार है, इनकुरियों के लिए NRA का गठक कर रही है, और इस NRA के तहट, यह clear हो रहा होगा, आप लोगों को, इस NRA के तहट क्या होगा, कि पूरा आपका एक CT exam conductor आए जाएगा, common entrance test, common eligibility test बोल सकते हो, ठीक है, इसको क्या हो लेगा है, common eligibility test, CT exam कर आए जाएगा, जिसके अंतरगत अभी फिलहाल, किसमें 2021 में, आपका किस किस विभाग को सामिल किया गया है, यह ध्यान रखो, करमचारी चैन आयोग, जो SSC होता है, railway भरती बोल, और IBPS की जो बैंक के exam कराता था, इन तीनों के exam 2021 में, जो भी वेकेंसी आएगी, वो किस के तहट होगी, NRA के तहट, CT, common eligibility test के हिसाब से होगी, इसमें क्या होगा, कि आपको जो अलग-अलग exam के लिए, अलग-अलग paper देना होता था प्री, क्योंकि step क्या होता था बच्चो, आपको अगर SSC देना है, चाए वो CGL हो, चाए CHSL हो, चाए CPO हो, चाए MTS हो, सब में पहले प्री दोगे, उसके उसका मेंस दोगे, और किसी-किसी भी भाग में मानलों interview भी चलता हो, maximum interview तो खतम कर दिया गया था, लगर किसी-किस ने जो ये प्री लेवल है ना आपको, इसको हटा दिया है, इसको उठा के सबका एक कर दिया, क्योंकि ये SSC का मैंने बता, ऐसे बैंक का है, बैंक में आपका प्री दिये, मैंस दिये और interview दिये, interview चलता है बैंक में, ठीक है, किसमें, PO में, clerk में चलता है, उसके बास से और गलग प्री देने की ओ सकता नहीं है, सिफ एक प्री दें, ठीक है, और उसी प्री के basis पे आपका selection होगा, इंदा selection मतलब आपको बुलाया जाएगा मेंस के लिए, इन इन department में, और मेंस का इसने ठेकने लिए, मेंस का बोला, कि मेंस का जो भी exam होगा, जो भी paper pattern होगा, ये आ में भी कराने में असानी जाएगा, ये कराने का मतलब यही है कि बच्चों को पहले sort कर लिया जाए, जल्दी से हर चीजे जल्दी जल्दी होगा, क्योंकि अब एक exam हुआ, तो प्री तो सब के लिए conduct हो गया, तो अब ये बोज नहीं हुआ कि मुझे bank का, bank का भी प्री देन है और रिलिवे का भी प्री देना है, प्री आपका तीनों एक ही सब final हो गया, अगर आपने score अच्छा किया, तो आपको सभी में मेंस लिखने का मौका मिलेगा, ठीक है, सभी विभागों में, जिसमें चाहे आप अपने हिसाब से, जिस विभाग में जाना चाहो, उसमें आ अगर आप एक बार में अच्छा score लाते हो, काने का मतलब है, कि exam हुआ आपका, और exam ने आपने CET में अच्छा percentage score कर दिया, scorecard आपका आया, scorecard बनके आएगा इसमें, जो तीन साल के लिए valid होगा, जो आपका scorecard होगा, वो ये ध्यान रखना, इसमें ये point है, तीन साल के इसमें है, आपका, वो तीन साल के लिए बताए गया है, कि तीन साल के लिए आपका, valid रहेगा, इसका scorecard, ठीक, तो 3, उसके लिए आपका scorecard valid रहेगा, उसके बाद से, ठीक है, तीन साल के लिए valid रहेगा, अब तीन साल में, आपका एक्छा score है, तो किसी भी विभाग में, दूसरी बात यह कि कोई बच्चा कहा कि सर मेरा स्कॉर नहीं अच्छा हुआ तो उसके लिए भाई भी गवर्मेंट ने तैंग किया कि अगर आपने एक बार सीटी दिया सपोस करो एक बार दिया आपका स्कॉर अच्छा नहीं आया मानलो फस्ट आइम में तो अब आपको गव इंप्लिमेंट करने जा रही है गॉवर्मेंट तो हो सकता है लेकिन 2022 से आपका दो बार यह होगा इसको दो बार होना है यह आवस्यक है यह नोटिस में दिया गया है ठीक तो अई यह दो बार साल भर में होगा अगर आप पहले एक्जाम दिये आपका स्कॉर मानलो आपने जो है CET की जो eligibility है वो qualify कर लिया लेकिन score आप संतुस्ट नहीं है score से आप improve करना चाहते हो तो फिर से दे दो दूसरा वाला CET और उसमें अच्छा खासा score आगया तो बच्चे क्या होगे दीरी दीरी जिसका score अच्छा आता रहेगा वो अपना हटते रहेंगे तो एक भीड दीरी दीरी नहीं भीड आएगी कम होती रहेंगी चीजे ठीक बाकी मेंस के लिए आप लग जाओगे जिस डिपार्टमेंट में आपको जाना होगा उसके मेंस की तैयारी करोगे तो इससे क्या होगा गौवर्मेंट ने कई फायदे गिनाये हैं ठीक है उसको भी हम देख ल तो प्रींडे निकल यादा था उसका मेंस अगले साल होता तो अब क्या हुआ कि हर एक एग्जेंसी का ssc watch a bank हो उसका खतम हो गया तो मेंस जब वो एजेंसी कराएगी तब आप जाके सीज़े उस कमेंस लिखो और उसके साथ ही साथ आप बोल कहा रही है आपके फायदे में कि जो आप लोग डिस्टेंस ट्रेवल करते थे इधर उधर जाते थे कई सभी के प्री के लिए फॉर्म जेसे मालोग बैंक है तो बैंक के लिए आप 800-900 रुपया प्रीक करते थे ठीक है बैंक का जब आ एक्जाम देना हो तो एक्जाम प्री देने के लिए उन सब की बजाए आपको एक बार फी सब्मिट करना होगा प्री के लिए अलग से आपको नहीं करना होगा मेंस के लिए आप वो एजेंसी डिपेंड करेगा से पे कि मेंस का जब फर्म भराती है तो क्या वो आपसे पैसा कितना लेती है वो तो उन सब पे डिपेंड लेकिन जो अलग अलग एक्जाम के लिए आपको फर्म भरना पड़ता था वो एक बार भरना पड़ेगा एक पोटल पर बढ़ना पड़ेगा आप लोग NTA कुछ आपका सेंटर एलॉट होगा आपको चूज करना होगा फॉर्म आप यहीं से फिल करेंगे सीटी के लिए कॉमनिंटेस टेस्ट के लिए ठीक तो मैंने पहला पॉइंट आपको जो बताया वो याद रखना कि इसका स्कोर कार्ड क्या स्कोर कार्ड तीन साल तक वैलुड रहेगा मतलब तीन साल तक आप किसी भी उसमें जाके आप ले सकते हो दूसरा पॉइंट इसमें यह है कि अभी सुरुवात में ये 2021 में SSC, बैंक और रेल्वे के एक्जाम कंड़क कराईगी उसके बाद से गवर्मेंट ने बोला है कि धीरे धीरे इसके जो स्कोर कार्ड हैं ये प्राइवेट संस्था भी इसका उप्योग कर सकती मतलब compulsory नहीं डाला है उन्हें बोला कि अगर उनकी स्वच्छता है वो चाहती है अपने में private जो इंडस्टी है बच्चों को लेना रिक्विट करना चाहती है तो इस criteria पर इनकी scorecard पर अपने बुला सकती है साथी साथ ये भी बोला है आगे चलके राज का जो पर इक्षा होगा राज अस्तर कई राज में भी तो यह यह खिछड़ी पकी है तो राज अस्तर भी इसी पर काम करें और इसी में आपके उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने आज ट्विट करके ठीक है किसको मोदे जी क धन्यवाद कहा और कहा कि जल्दी ही उत्तर प्रदेश आपके नक्से कदम पर क्या होगी चलेगी और राज में क्या लाएगी पी इटी लाएगी ठीक है बच्चों तो यह इतना जान लोग कि जो केंद्र में मोदी जी कर रहे हैं सेम उसी कदम पर कौन चलने वाला है आपक यह भी कुछ संसाओं के साथ आएगा जैसे आपका यूपिट्रेपलासी हुआ हो सकता है यूपिपलिस हुआ चाहेइड संस्टी बाद के इसके अंतरगत है तो ऐसे कई बढ़के अंतरगत आपका पी लागव होगा जिसमें सभी का प्री के लिए स्लेबस सेम होगा स्लेबस की बाद मैं बोलना हूं सेम होगा तो एक रिड्यूस आपका बड़न यहां भी हुआ है सीटी आने से ठीक तो सेम ऐसे अगर स्टेट में पीटी आता है तो यही यही फायदे होंगे कि आपको हर एक एक्जाम द बना दिया पता चले प्री कराते कराते ही ने सब कुछ टाइम निकलता चला जा रहा है में इसका कोई पता ही नहीं है भरती वेकेंसी का कुछ अता ही पता नहीं है तो जब चीजे सुचारू रोप से नहीं चलेंगी ना तो उसकी डिमेरिट है लेकिन जब सरकार इसो अच् साथ ठीख है यह हो गया पूरा का पूरा के ही की था बैंक हो गया तो आपका पूरकषा प्रवेश हो गया यह है कि पीटी के साल में आपको इनफEu predictable में बात कर लेते हैं उविए क्या हुआ है इसमें ठीक तो तीन साल का मैंने बता दिया उसके बाद से आपके जो center एलोट होंगे इन्होंने कहा है भाईया कि center अभी फिलहाल में 172 से या 175 जीलों के बोले हैं कि ये center अभी दिया जाएगा लेकिन बाद में इसे बढ़ाया जाएगा ठीक है हर उसमें बोले हैं कि ये 100, 1000 के लमसम बो कि आपका में नहीं जाना होगा उन्हें को सेंटर मिल जाएगा तो यह एन अर जो है नो हो हो गया आपका उसके बाद मैं बात करूं कि थोड़ा स्लेबस की बारे बात कर लें घुमा फिर आखेंगे सभी लोगों के मन में होगा सर स्लेबस क्या हो सकता है जब सभी को इन्होंने मिक्स कर दिया प्री के लिए बैंक में तो कुछ था अलग था रेलेले का कुछ अलग फॉर्मेट था एससी का अलग फॉर्मेट था देखो फॉर्मेट सबका अलग अलग था मैं मनता हूं मगर स्लेबस जो बात करें वो कहीं ना कहीं सेम था जैसे बात पाश में कई चीजिए कौमन जैसे मेथ ठीक सिंग रिजनीं च्छाओ दियास साकव ये चेंट्ट्रल के लिए तो कौमन ये इसेंट्रम के लिए क्या है अब जीएश हुआत travel इस में क्या होता का प्रेंक्क कोमर्ज कुछ दो है तो बैंक में इसमें क्या आता था बैंक लेकि प्री में उसको भी हटा दिया था प्री में उसे भी हटा दिया था आपके जो प्री हो रहा है पहले ऐसा था लेकिन आपके प्री में वो भी आपका क्या हो गया हट गया है ठीक तो इस लिवजा से यह कहा जा सकता है इसके स्लेबस में मैथ तो कहीं नहीं जाने वाली रिजलिंग कहीं नहीं जाने वाली और इंग्लिस कहीं नहीं जाने वाली ठीक, मगर railway और railway का अगर pre देखा जाए तो उसमें GS भी पूछता था और SSC का pre देखा जाए तो उसमें भी GS पूछता था तो आपको कुछ GS ऐसे ही पूछा जाएगा जो current relevant होंगे मतलब current के topic खास्तर होंगे जो सब के लिए फायदे मन होगे, हर agency के लिए तो यही आपका syllabus होने वाला है बाकी number of questions mock कैसे होगा इन्होंने साफ साफ बोला है कि mock जो है आप देख सकते हो NRA की जब website बन के तयार होगी तो वहाँ पे NRA क्या करेगा अपडेट करेगा आपका mock test कि कैसे CET का जो है आपका exam होगा अब CET में अस्तर की बात किया जाए कि कितने phase में ये exam होगा मैंने बताया कि दो बार होगा ये हर एक साल में लेकिन उसमें भी 10 10 level का अलग होगा 12th level का अलग होगा और graduate level का अलग exam होगा ठीक है तो सब के लिए अलग-अलग CET होगा जैसे आप लोग MTS का देते थे प्री वो क्या होता था 10 level की जॉब होती थी CHSL प्री देते थे तो 12th की होती थी CGL देते थे तो वो graduate की होती थी वो ऐसे ही यहाँ पे इनोंने क्या किया है CET को divide कर दिया है तीन पार्ट में ठीक है कि भाईया जो 10 पास वाले हैं उनसे graduate level का paper तो हम पूछ नहीं सकते उनका graduate level से तो CET हम करा नहीं सकते कि common entrance हम बोलना है common eligibility test तो पता चले कि हम एक ही paper set कि हैं उसमें विचारे 10th वाले का तो demerit हो जाएगा उसका तो घाटा हो जाएगा इसलिए सब को नजर में रखते हुए government ने कहा कि भाया ठीक है जो 10th पास वाले हो उनसे 10th अस्तर का ही question answer पूछा जाएगा मतलब इनके लिए CET अलग होगा ठीक सालवर में इनके लिए CET दो बार होगा इनके लिए भी होगा और इनके लिए होगा और इनके लिए भी अलग होगा मतलब अलग अलग CET अलग अलग लेवल के लिए लए होगा अब पूछो गे हमसे तुम लोग कि सर्जी दो एक्जाम इसके दो एक्जाम इसके दो एक्जाम साल भर में क्या करा लेगे है अभी तो धनकर से दो अग्जाम नहीं करा पाती है घंसी लटकाय रहती है तो किछ इसकी वेकेंसी किस पर आती है कई सालों में तो डिया था दो डूरूप डीके दिए थे ठीक बाकि रेगुलर भेकेंशी इस पर देने वाले तेनले दस पास पर और 12 में कियों कि अभी किसी की कि बैंट की और रेलिवे की तो एससी दोनों पर देता है वेकेंशी बाकि अभी कोई चाहे बेंक हुआ कभी भी दस अस्तर का कोई एक्जाम नहीं कराता है 12 अस्तर का कोई एक्जाम नहीं कराता है हमें सा graduate का कराता है railway हुआ तो railway जानते हैं कितना लंबा duration में काता है भाई हमारे पास है नहीं एक ही पर समेट लेता है तब आके vacancy देता है तो इस वज़ा से थोड़ा सौर्ट इसमें हो सकता है जैसे नरे को लगेगा जिसकी और सकता है उस हिसाब से आप से क्या कराएगी एक्जाम कराएगी देखें कि अगर इस साल उसके पास 10th level के vacancy जादे आये तो उस साल 10th level कराएगी नहीं आये तो क्यूं कराएगी 10th level का जब हो सकता है जिसकी हो सकता होगी उसको CT कराएगा ठीक है क्यूंकि जब देखेंगे ना कि इसी graduate level का job है इसका मतलब पहले हमें graduate level का CT करा लेना चाहिए ताकि बच्चे जो filter हो जाएं graduate वाले यहां पर बैठ सके मेंस देने के लिए तो वह उस हिसाब से कराएगी वह पूरा सब पूछा जाएगा लेवल अगलाग होगा जो मायत की कुश्चन पता चले हां हाइप पूछे जा रहा है तो यहां दसी लेवल तक पूछा जाएगा आपसे ठीक जैसे एक्जामों में होता था तो बस यह लेवल पर डिपेंड करेगा बाकी आपका यही रहेगा ठीक और इस स्टेट को एक प्लेटफर्म पे ले आएगे ठीक है वहां से जैसे जैसे होगा जैसे इन्होंने बोला कि अभी सुर्वाथ में 12 लैंग्वेज में हम पेपर करा सकते हैं लेकिन बचारे साउथ वाले फस जाते हैं इसी लिए रेलेवे क्या करता है जब रेलेवे का इक्जा सब के लिए चांस देते हैं तो वहीं बोला कि बाकी हम चलके जो यह क्योंकि रेलेवे को भी तो अपने अंतरकत लिया है तो रेलेवे वाले बच्चों को नुकसान उठाना पड़े उनके लेंग्वेज में उनका पेपर होगा बाद में चलके इस बारे लेंग्वेज से 22 ले पढ़े ओ आप जाके दे सकते हो तो मोटा मोटा बात यही रहा पूरे सीटी को लेकर कि याद रखना अगर सीटी के इंगर में लागु हो रहा है तो बुझेविकी सरकार आपके उत्तर प्रदेश में भी है और पीटी की नहीं है सीधे पास ही होगा ठीक और उसकी इंफर्मेशन आपको जल्दी दी जाएगी और उसमें आ जाएगा तो आपका फाइदा ही है जैको कोई सी चीज का नुकसान नहीं होता है गौर्मेंट हर पालू आपको सोचके चलती है आप लोग उसमें डिमेरिट निकालने लगत ठीक है तो इसलिए जो चीजे चलती है इसमें वह लोग सरकार नहीं कुछ करते हैं इसमें आप ही जैसे पढ़े लिखे लोग इस पूरा-पूरा जो है जो ब्यूरो दिया गया ना कि सीटी लाईए चाया पीटी लाईए ये कौन देता है ये आप ही जैसे बने लोग जो अ पास हो ठीक है उसमें आप ही जैसे लोग जो पब्लिक सर्वेंट हो जो गवर्मेंट के अंतरगत काम करते हैं उसी में से लोग जो है ऐसा अपना सुझाओ रखते हैं और गवर्मेंट उतको क्या करती है देखती है ठीक है चलो काफी लोग इसके संदर में बात कर रहे हैं तो इसे पास किया जा सकता है, ये देश के लिए भलाईए, बच्चों के भविश्य के लिए भलाईए, तो ये सब चीजे बात रही है आपकी, किसके CET के बारे में, कि आपका स्कोर मोटा मोटा सुन लो लास्ट में, कि ये एक्जाम साल में दो बार होगा, जिसमें स्कोर कार बनेगा, जो तीन साल तक वैलिड रहेगा, ठीक है, जिसका स्कोर अगर एक बार में सही नहीं होता है, वो री इक्जाम दे सकता है, उसमें कोई बात दे नहीं है, कि आप 50% पायो, तो 50% पे ही रुप जाओगे, आपको देने के लिए नहीं मिलेगा, आप अपना स्कोर इं की गई है, ये भी ध्यान रखना, कितने भी आपकी एज लिमिट हो, आप CET के लिए क्या हो, एलिजिबल हो, ठीक है, बाकी आपको जो सेंटर एलोट होंगे, वो आपके घर के पास ही होंगे, जैसा गौवर्मेंट ने कहा है, तो ये मोटी मोटी इसकी कुछ बाते हैं, जो की आपके लिफ ले झादाए हुआ है, वो रिबल के लिए सकी के का दियए सक्झाए करे दो आपको जए हो, एल वो, उलकर दूआसस औके था, बाते हैं, वो जो आपको जू ए ले झाली हो, जांससेऌ ऑट खकषाए इसा ओको जोजा हो, एलिए आloo हैं, आपके बात्ष्या